Good afternoon all students. The officers classes के बिहार करंट अफेयर के थर्ड क्लास में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम शुरू करते हैं जहाँ से हमने ख़त्म किया था और मैंने ये भी कहा था कि आप लोगों को जो भी पॉइंट्स दिए जा रहे हैं, जो भी क्लासेस कवर अप कराए जा रहे हैं, उनसे रिगार्डिंग क्वेश्चंस भी सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। और अगर आपके क्वेश्चंस हमारे दिए गए नोट से, हमारे दिए गए क्लासेस से अगर ये आपके लिए बेनिफिशियल हो रहा है, आपके क्वेश्चंस एंड आंसर बन पा रहे हैं, तो फिर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि मैम आपकी क्लासेस बेनिफिशियल है या नहीं। आ, ये मैं चाहूँगी कि आप ज़रूर हमारे साथ बने रहें, यूट्यूब पे कमेंट भी करते रहें ये बोलकर कि मैम आपकी क्लासेस बेनिफिशियल हैं या नहीं हैं। और मैं एक रिक्वेस्ट आज आप सबसे फिर करना चाहूँगी, जो क्लासेस आप लोग यूट्यूब पे देख रहे हो, हम सबके साथ बने हो, एक्चुअली ये एक रिवीजन क्लासेस है, राइट? क्योंकि अब आपके लिए एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी कम वक्त बचा है, मुश्किल से 10 से 12 दिन बचे हैं, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो बॉयज़ हैं, गर्ल्स का तो नहीं, उनको तो होम सेंटर दिया जाता है, बट जितने बॉयज़ हैं उनको बाहर जाना पड़ता है, तो एक दो दिन उनके आने जाने में समय लग जाता है। तो जितने भी दिन है अपनी स्ट्रैटेजी को स्ट्रॉन्ग कीजिए, क्योंकि बिहार करंट अफेयर से क्वेश्चंस अच्छे खासे पूछे जाते हैं। तो जैसे ही आप क्लासेस को कवर अप करते हो, ठीक उसी के बाद आप अपने क्वेश्चंस आंसर्स को भी उससे सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, तो ये ज़्यादा आपके लिए अभी कारगर साबित हो सकता है। जितना हो सके उतना पीवाईक्यू पे ध्यान दीजिए, एमसीक्यू सॉल्व कीजिए, क्योंकि अब पढ़ने का वक्त गया है, अब आपके लिए सिर्फ रिवीजन का वक्त है और रिवीजन के साथ साथ अब आपको क्वेश्चन एंड आंसर बनाने की जरूरत है। जितना ज़्यादा आप करोगे वो उतना ही ज़्यादा आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए पॉजिटिव वे में रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं जहां हमने खत्म किया था। आज हम बात करेंगे स्टेट्स फर्स्ट फॉरेस्ट्री कॉलेज की, यानी कि हमारे बिहार का पहला वानिकी महाविद्यालय। On 7th February 2023, the country's second and Bihar's first forestry college, Munger. जहां तक हमने देखा कि अगर आपको पता भी होना चाहिए कि मुंगेर बिहार का एक जिला है, एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक जिला है। तो मुंगेर में बिहार का पहला वानिकी महाविद्यालय 7 फरवरी 2023 को उद्घाटन किया गया। किनके द्वारा? चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार के द्वारा। और ये बिहार का पहला वानिकी महाविद्यालय है और देश का दूसरा महावि-, वानिकी महाविद्यालय है। इसमें इस कॉलेज के अंतर्गत बिहार के एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी सबौर भागलपुर, यानी कि ये कॉलेज किसके अंडर में आता है? तो बिहार एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी सबौर, जो कि भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में है। इसके आगे की बात हम करें तो यह कॉलेज मुंगेर में गंगा पुल के पास छियानवे एकड़ पर बन रहा है। 25 दिसंबर 2019 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस वानिकी कॉलेज का शिलान्यास किया था और 7 फरवरी 2023 को उन्होंने क्या किया था? उन्होंने इसका इनॉग्रेटेड किया था। आइए नेक्स्ट, Bihar tops ISRO's night time light atlas. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसरो के नाम से हमारे दिमाग में बहुत सारी चीज़ें आने लगी हैं, क्योंकि इसरो ने वो कर दिखाया है जो कोई देश करने के लिए सोचता रह जाता है। हमने चंद्रयान तीन पे सफलता प्राप्त की है, आदित्य एल वन पे भी हम बहुत जल्द सफलता प्राप्त करने वाले हैं। तो आइए इनके बारे में भी थोड़ा जान लेते हैं। इसरो के नाइट टाइम लाइट एटलस में बिहार अव्वल पोजीशन पे है। हमारे बिहार की बात करें तो बिहार इसमें अव्वल पोजीशन पे है। 30 जनवरी 2023 को इसरो के नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर की ओर से जारी रिपोर्ट में यह दावा किया गया है कि बिहार अब न केवल अंधेरे से बाहर आ चुका है, बल्कि देश के चमकते राज्यों में अव्वल बन गया है। जैसे कि आप देख सकते हो, National Remote Sensing Centre has claimed that Bihar has now not only come out of darkness but has also become the first among the shining states of the country. Next point की बात करें, क्योंकि जब हम नेक्स्ट पॉइंट में देखते हैं तो दुनिया भर के क्षेत्रों के आर्थिक विकास के ट्रैक करने के लिए अर्थशास्त्रियों द्वारा नाइट लाइट का उपयोग किया जाता है। उसके आगे देखते हैं तो पिछले दशक, यानी कि अगर हम दशक की बात करेंगे, last decade according to 2012 and 2022 prepared by ISRO's National Remote Sensing Centre, जिसे कि हम एन आर एस सी के नाम से जानते हैं, for the night time light यानी कि एन टी एल। इसका आप लोगों को खास ख्याल रखना है क्योंकि आपके एग्जाम में इसके आ सकते हैं, क्योंकि इसरो से रिलेटेड, क्योंकि क्वेश्चन सेट करने वाले को पता है कि वो आपसे इसरो के फुल फॉर्म तो नहीं पूछेंगे, क्योंकि एक बच्चा बच्चा भी इसरो का फुल फॉर्म जानता है, लेकिन वो किन किन क्षेत्रों पे काम कर रहा है उससे रिलेटेड फुल फॉर्म आपके एग्जाम में आ सकते हैं, तो ये आपके लिए वीवीआई हो सकता है, लाइक एनआरएससी। तो आपसे पूछा जा सकता है कि इसरो के अंतर्गत एनआरएससी का फुल फॉर्म क्या है, तो आप आराम से आंख बंद कर टिक आउट कर दीजिएगा, नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर को ही हम एनआरएससी कहते हैं। दूसरा फुल फॉर्म है NTL, NTL that means night time light. Okay, आइए उसके आगे देखते हैं। एटलस के अनुसार राष्ट्रीय स्तर पर औसतन 45 प्रतिशत की वृद्धि हुई है, जबकि बिहार राज्य में यह वृद्धि चार सौ चौहत्तर प्रतिशत की रही है, जो देश के अन्य राज्यों की तुलना में बहुत अधिक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। वाइल इन द सॉरी चार सौ चौहत्तर प्रतिशत की बात नहीं करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो, while in the state of Bihar this increase has been 47.4%, which are far ahead of other state of the country. ठीक है, आइए उसके आगे बात करते हैं।
Three personalities of Bihar selected for Padmashri. Padmashri award के लिए हमारे बिहार से तीन लोगों का चयन किया गया है। 25 जनवरी 2023 president announced the country's highest civilian award, Padma Shri Award for the year 2023. Republic Day के दिन ये अवार्ड दिया गया। किनको किनको दिया गया हम देख लेते हैं। हमारे देश की राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू के द्वारा वो पद्मश्री अवार्ड प्राप्त करने वाले जो तीन महापुरुष हैं वो आ, जिसमें से एक इंपॉर्टेंट पर्सन है that is called women empowerment, नारी सशक्तिकरण का सबसे बड़ा नाम है सुभद्रा देवी। इनको आर्ट पेपर मैसी के लिए अवार्ड दिया गया है, यानी कि कला, पेपर कला के लिए इनको पद्मश्री के अवार्ड से नवाजा गया है। दूसरा नाम आनंद कुमार जी का है, इनको अवार्ड दिया गया है साहित्य के लिए, literature and education, super thirty, super thirty के आनंद कुमार। आप सभी वाकिफ हैं सुपर थर्टी के आनंद कुमार से। इनके ऊपर बहुत ही अच्छी बायोपिक मूवी भी बनी थी, सभी को पता है। ये गरीब तीस बच्चों के लिए हर साल अपना योगदान देते हैं और उनको फ्री में शिक्षा प्रोवाइड करवाते हैं और आईआईटीएन के क्षेत्र में इनका बहुत बड़ा नाम है। तीसरा नाम है कपिल देव प्रसाद, इनको भी कला के लिए यानी कि भवन बूटी के लिए प्राइज दिया गया है, बावन बूटी के लिए, ठीक है। कला बावन बूटी के लिए इन तीनों हमारे बिहार के ऐसे नारी सशक्तिकरण का योगदान देने वाली सुभद्रा देवी, आनंद कुमार और कपिल देव प्रसाद, ये भी आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से रहेंगे। आइए next, Jio True 5G service launched in Patna and Muzaffarpur. आप सभी को पता है कि हम फिफ्थ जनरेशन में आ चुके हैं। आज आपके पास, सभी के पास लगभग 90% लोग अब ऐसे हो चुके हैं जो 5G यानी कि फिफ्थ जनरेशन वाले अपने सेल फोन का यूज कर रहे हैं, मोबाइल फोन का यूज कर रहे हैं। तो भाई पटना और मुजफ्फरपुर भी पीछे क्यों रहे इसके इसको लॉन्च करने के लिए? तो Jio True Jio True 5G service जो है वो पटना और मुजफ्फरपुर में लॉन्च किया गया है। क्या है आप देख सकते हैं, 14 जनवरी 2023 रिलायंस जियो लॉन्च्ड, रिलायंस जियो ने लॉन्च करा है ट्रू 5G service Bihar Bihar के कैपिटल पटना में और मुजफ्फरपुर शहर में। आ, अगर पटना के अर्बन एरिया की बात करेंगे तो पटना साहिब से लेके दानापुर और अर्बन एरिया मुजफ्फरपुर जो है will now get coverage of Jio True 5G, यानी कि मुजफ्फरपुर के भी सारे जो आपके शहरी क्षेत्र हैं उनको कवर किया जाएगा। दिसंबर 2023 Jio True 5G will be available in every town and every villages of Bihar and Jharkhand. आने वाले दिसंबर 2023 पूरे बिहार के लिए बहुत अच्छा हो रहा है कि हम टेक्नोलॉजी में इन्हांस्ड कर रहे हैं और अपने नेटवर्क को बहुत ज़्यादा आगे लेकर जा रहे हैं। अभी तक पटना और मुजफ्फरपुर में इसकी सेवा बहुत अच्छे से दी जा रही है, लेकिन ये कार्यरत है, पूरे बिहार में किया जा रहा है, इसकी शुरुआत हो चुकी है, काम चल रहा है। आने वाले दिसंबर 2023।
में बिहार के हर एक बड़े शहर हो या छोटे शहर हो या गांव हो, और इस बिहार के साथ साथ झारखंड, यहाँ पे आप सभी को 5G सेवाएं प्रदान की जाएगी। 5G है तो सब कुछ है, ये तो सभी को पता है, क्योंकि 5G एक ऐसी सेवा है जो कि हर कंपनी अनलिमिटेड आपको प्रोवाइड कर रही है। तो इसका गलत फायदा मत उठाइए, इसका सही फायदा उठाइए, क्योंकि अगर आपको फ्री में इंटरनेट मिल रहा है तो इससे आप अपने पढ़ाई के क्षेत्र में इसको जितना लगाएंगे तो वो आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। आइए, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, बिहार बजट 2023 से 2024। आइए इस टॉपिक पे बात कर लेते हैं। बिहार बजट, बिहार के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं जिनका नाम विजय कुमार चौधरी है, उन्होंने 28 फरवरी 2023 को बिहार बजट पेश किया था। वो बिहार बजट कितना था? तो दो लाख इकसठ हजार आठ सौ पचासी crore for the financial year 2023 and 24। इसको उन्होंने प्रायोरिटी दिया था यूथ एंड एम्प्लॉयमेंट के लिए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि युवाओं और रोजगार की प्राथमिकता के लिए। The previous year's budget size was two lakhs thirty seven thousand six hundred ninety one, यानी कि दो लाख सैंतीस हजार छह सौ इक्यानवे करोड़ थी। आइए उसके डाटा को भी हम देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चंस आपके डायरेक्ट आ सकते हैं। Where does the rupee come from top three items? रुपया कहाँ से आता है? शीर्ष तीन मुद्दे कि रुपया आता कहाँ से है। सबसे पहले state share of central taxes, केंद्र कर के माध्यम से चौंतीस दशमलव दो जीरो प्रतिशत, from the grant in aid of the central government, यानी कि केंद्र सरकार के सहायता अनुदान से। फिर तीसरा from the states own revenue, यानी कि राज्य का, राज्य के अपने राजस्व से अठारह दशमलव नौ छह प्रतिशत। Next, where does the rupee go? अब रुपया जो है कहाँ से जाता है, इसके तीन मुद्दे हैं, सोशल सर्विसेज, उसके बाद आपका जनरल सर्विसेज और इकोनॉमिक सर्विसेज, यानी सामाजिक सेवाओं पर, सामान्य सेवाओं पर और आर्थिक सेवाओं पर। सबसे ज्यादा पैसे जो है वो सामाजिक कार्यों पे खर्च किए जाते हैं, अड़तीस दशमलव एक चार प्रतिशत, जनरल सर्विसेज पे 28.38%, इकोनॉमिक सर्विसेज पे 24.01%। आइए नेक्स्ट देखते हैं, top 11 areas of expenditure in the budget, यानी कि बजट में शीर्ष व्यय वाले पांच क्षेत्र कौन-कौन से हैं। सबसे पहला आता है शिक्षा, यानी कि एजुकेशन। अगर इसके एक्सपेंडिचर की बात करें तो बाईस हजार दो सौ दशमलव तीन पांच, परसेंटेज की बात करें तो बाईस दशमलव दो जीरो, रूरल डेवलपमेंट पंद्रह हजार एक सौ तिरानवे दशमलव एक नौ, यानी कि अगर बात करें इसके प्रतिशत की तो पंद्रह दशमलव एक नौ प्रतिशत। उसके आगे देखते हैं सोशल वेलफेयर आठ हजार एक सौ इक्यानवे दशमलव सात नौ यानी कि आठ दशमलव एक नौ प्रतिशत का योगदान। रूरल वर्क की बात करें तो सात हजार नौ सौ पचास दशमलव दो सात यानी कि अगर परसेंटेज की बात करें तो seven point nine five percent. Health, उसके बाद आता है आपका health, road construction, urban development and housing, water resources, agriculture department, public health engineering and other departments. तो अगर रूरल वर्क की बात करें तो सात हजार नौ सौ पचास दशमलव दो सात यानी कि परसेंटेज की बात करेंगे तो सात दशमलव नौ पांच प्रतिशत। अगर हम स्वास्थ्य सेवाओं की बात करेंगे तो सात हजार एक सौ सत्रह दशमलव पांच छह करोड़ रुपए और अगर इसकी प्रतिशत की बात करेंगे तो टोटल प्रतिशत का सात दशमलव एक दो प्रतिशत। रोड कंस्ट्रक्शन की बात करेंगे तो चार हजार चार सौ बीस दशमलव नौ नौ प्रतिशत में चार दशमलव चार दो प्रतिशत। अर्बन डेवलपमेंट एंड हाउसिंग की बात करेंगे तो चार हजार पचपन दशमलव एक जीरो करोड़ और प्रतिशत में चार दशमलव जीरो छह। वाटर रिसोर्सेस में तीन हजार दो सौ बत्तीस दशमलव छह तीन और प्रतिशत की बात करेंगे तो तीन दशमलव दो तीन। उसके बाद लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण की बात करेंगे तो एक हजार नौ सौ सैतालीस दशमलव छह पांच करोड़ और परसेंटेज की बात करेंगे तो one point nine five percent. अन्य विभाग की बात करेंगे तो बाईस हजार नौ सौ आठ दशमलव चार आठ यानी कि टोटल प्रतिशत का बाईस दशमलव नौ एक प्रतिशत। तो आ, आपको पता है कि जो आपके द्वारा करों का आप जो कर देते हैं सरकार को, जो टैक्स पे करते हैं, चाहे वो खाद्य सामग्री पे हो या अपने प्रॉपर्टी की हो, अपनी गाड़ी की हो, किसी की भी हो, तो वो आप सामाजिक कल्याण के लिए ही वो कर का पे करते हैं। तो इसी वजह से आप कल को अधिकारी बनने जा रहे हैं तो अपने कर को एक अच्छे नागरिक होने के नाते जरूर सरकार को उस टैक्स को पे जरूर करें। आइए नेक्स्ट बात करते हैं। 2023 से 24 के लिए राजस्व व्यय जो है वो कितने का है, तो हम देख सकते हैं कि दो लाख अड़तीस हजार तीन सौ सत्ताईस करोड़ का है, जो which is less, which is twelve percent less than revise estimate for 2022 and 23, यानी कि ये 12 प्रतिशत जो है वो कम है 22 और 23 के एस्टिमेट से। अगर हम बात करें तो ये राज्य द्वारा अब तक कितना कर्ज चुकाया जाएगा, तो राज्य द्वारा तेईस हजार पांच सौ उनसठ करोड़ का कर्ज चुकाया जाएगा एक्सपेंडिचर पे। तो 2023, 22 और 23 में व्यय बजट अनुमान से 21 प्रतिशत से अधिक होने का अनुमान है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि estimated to exceed the budget estimate by 21 percent. अगर हम इसके रेसिप्ट्स की बात करेंगे तो 2023 से 24 की प्राप्तियाँ यानी उधार को छोड़कर दो लाख बारह हजार सात सौ उनसठ करोड़ रुपए का अनुमान है, जो 2022-23 के संशोधित अनुमान से 6% अधिक है, जो आप देख सकते हैं। Are estimated to exceed the budget estimate by 2%। अब इसके रेवेन्यू की बात करेंगे तो 23 से 24 में राजस्व अधि अधिशेष चार हजार चार सौ उन्नासी करोड़ रुपए यानी जीएसडीपी का 0.5% होने का अनुमान है। 22 से 23 में राज्य को संशोधित अनुमानों यानी कि जीएसडीपी का 3.6% के अनुसार अट्ठाईस हजार तीन सौ उनचास करोड़ रुपए के राजस्व घाटे का अनुमान है। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। बजट से भी क्वेश्चंस आपके आते हैं, एक क्वेश्चंस बजट से जरूर आते हैं, तो बजट वाले टॉपिक को ध्यान से देखिएगा। आप लोग, मुझे पता है, मुझे उम्मीद भी है कि आप लोगों ने इसके ऊपर अच्छे से स्टडी की है, लेकिन आज के क्लास आपके रिवीजन के लिए बहुत अच्छा रहेगा, तो इस क्लास को कंप्लीटली देखिएगा। अगर कहीं से कुछ स्किप हो गया हो तो वो आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। अगर आ, उसके आगे की बात करेंगे तो 2023 से 24 में राजकोषीय घाटा जीएसडीपी के 3% यानी कि पैंतीस, पच्चीस हजार पाँच सौ अड़सठ करोड़ रुपए पर लक्षित है। 22-23 में संशोधित अनुमान के अनुसार राजकोषीय घाटा जीएसडीपी का 8.8% रहने की उम्मीद है, जो जीएसडीपी के 3.5% के बजट अनुमान से काफी अधिक है, जो आप देख सकते हो, which is much higher than the budget estimate of 3.5% of GSPD. आगे की बात करते हैं। GSPD 2021 and 22, Bihar's GSPD at constant prices is estimated to grow by 11%, यानी कि जो ग्रो किया है वो 11% का है। अगर प्रीवियस ईयर की तुलना में देखेंगे तो over the previous years low, low base, but in 2020 and 21 Bihar's GSPD decreased by 3.2%। जैसा कि आप देख सकते हो बिहार में जीएसपीडी में 2020-21 में 3.2% की कमी आई थी और पिछले वर्ष के निम्न आधार पर 11% बढ़ने का अनुमान है। उसके आगे देखते हैं sector wise contribution. Sector wise जो कंट्रीब्यूशन है वो एग्रीकल्चर का है, मैन्युफैक्चरिंग का है और सर्विस सेक्टर जो है वो एस्टिमेटेड टू कंट्रीब्यूट, वो जो कंट्रीब्यूट करते हैं वो 26%, एग्रीकल्चर से, मैन्युफैक्चरिंग से 15% और 59% जो है वो सर्विस सेक्टर से रिस्पेक्टिवली। तो बिहार इकोनॉमी की 21 एंड 22 एट करंट प्राइसेस, जो मौजूदा कीमतों पर बात करेंगे तो इन तीनों का योगदान बहुत ज्यादा है सेवा क्षेत्र, विनिर्माण और कृषि कार्यों पर। अनएम्प्लॉयमेंट क्षेत्रवार योगदान, बेरोजगारी की बात करते हैं हम, अगर बेरोजगारी की बात करेंगे तो आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण जुलाई 21 जु, जुलाई 21 से लेकर जून 2022 की बात करेंगे, जुलाई 2021 से जून 2022 की बात करेंगे तो बिहार में रोजगार दर जो है वो 6% थी। Bihar was 6% higher than the national employment rate of 4.1%, जो कि राष्ट्रीय स्तर पर बेरोजगारी दर 4.1% से अधिक थी। 15 से लेकर 29 वर्ष की आयु वर्ग के लिए बिहार में बेरोजगारी दर 20.1% थी, जो राष्ट्रीय स्तर पर 12.4 से भी अधिक थी। जैसा आप देख सकते हो, the employment rate in Bihar for the age group of 15 to 29 years was 20.1%, which was higher than national level of 12.4%. Major policy discussions decisions की बात करते हैं। एग्रीकल्चर, कृषि की बात करें तो कृषि में हमने देखा है several mission are proposed to be launched in agriculture. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें कौन-कौन है तो बिहार का मिलेट मिशन है, बिहार के पल्सेस हैं यानी कि दाल, मिलेट्स की बात करें तो मोटे अनाज को हम मिलेट्स के नाम से जानते हैं, ऑयल सीड्स यानी कि तिलहन development mission and crop diversification mission. तो ये चार इंपॉर्टेंट हैं जिसको आपको याद रखना है। कई मिशन शुरू होने के जो प्रस्ताव हैं, बिहार का मिलेट मिशन, दलहन और तिलहन विकास मिशन और फसल विविधीकरण का मिशन। उसके आगे की अगर हम बात करें तो चौथा कृषि रोड मैप, अगर चौथा कृषि रोड मैप की बात करें यानी कि अगर हम बात करते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि दलहन और तिलहन पर विशेष ध्यान देते हुए इसे लागू किया जाएगा। राज्य कृषि मंडी प्रांगणों में की अधोसंरचना का आधुनिकीकरण किया जाएगा। अगर भूगर्भ जल संरक्षण की बात करेंगे यानी कि ग्राउंड वाटर कंजर्वेशन की बात करेंगे तो भूगर्भ जल संरक्षण के लिए उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा, यानी कि centre of excellence for ground water conservation will be set up. Next की बात करेंगे तो सरकारी भर्ती, गवर्नमेंट रिक्रूटमेंट, तो इसकी बात करेंगे तो बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि BPSC, staff collection, staff selection commission and technical service commission have issued a demand letter to fill a total 63,900 post, यानी कि इन पदों को भरने का मांग पत्र दिया गया है, जिसमें कि कौन-कौन से शामिल है आपके बिहार लोक सेवा आयोग, कर्मचारी चयन आयोग और तकनीकी सेवा आयोग। अगर हम दूसरे जगह देखें तो पुलिस विभाग में 75,543 पदों की सृजन की स्वीकृति दी गई है। 75,543 post in the police department. Major expenditure की अगर हम बात करें तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर तेईस चौबीस इज प्रपोज जो प्रपोज्ड एट, जैसे कि हमने इसके पहले भी देखा, दो हजार सॉरी दो लाख सात हजार आठ सौ अड़तालीस crore which is nine percent less than the revise estimate, जो कि नौ प्रतिशत कम है। 2023-24 के लिए राजस्व व्यय का प्रस्ताव है जो कि 22-23 के संशोधन अनुमान से 9 प्रतिशत कम है। इसमें वेतन, पेंशन, ब्याज अनुदान और सब्सिडी के खर्च शामिल हैं। जैसे कि आप देख सकते हो, इसमें सैलरी की बात करें, पेंशन की बात करें, इंटरेस्ट की बात करें, ग्रांट्स की बात करें एंड सब्सिडाइट्स की बात करें। अब इसके कैपिटल आउटले की बात करेंगे तो तेईस चौबीस के लिए पूंजी परिव्यय उनतीस हजार दो सौ संतावन करोड़ रुपए प्रस्तावित है, जो कि बाईस तेईस के संशोधित अनुमान से छब्बीस प्रतिशत कम है, which is twenty six percent less than the revise estimate of बाईस तेईस। कैपिटल आउटले की बात करें तो पूंजी परिव्यय संपत्ति के निर्माण की दिशा में व्यय को दर्शाता है। मैं उम्मीद करती हूँ कि जो भी चीजें मैं बता रही हूँ आपको अच्छे से वो समझ में आ भी रहा होगा और आप हमारे साथ जुड़े भी जरूर रहेंगे। आइए नेक्स्ट देखते हैं। कमिटेड एक्सपेंडिचर, कमिटेड यानी कि प्रतिबद्ध व्यय की बात करेंगे तो राज्य के प्रतिबद्ध व्यय में वेतन, पेंशन और ब्याज के भुगतान पर व्यय शामिल होता है। जिस आप सभी को पता है कि कमिटेड एक्सपेंडिचर क्या है, तो committed expenditure of the state include expenditure on payment of salaries, pensions and interests. अब अगर दूसरे पॉइंट की बात करें तो तेईस चौबीस में बिहार द्वारा प्रतिबद्ध व्यय पर अठहत्तर हजार नौ सौ दस करोड़ रुपए खर्च करने का अनुमान है, जो इसकी राजस्व प्राप्तियां का सैंतीस प्रतिशत है। इसमें वेतन राजस्व प्राप्तियों का पंद्रह प्रतिशत, पेंशन चौदह प्रतिशत और ब्याज नौ प्रतिशत पर खर्च शामिल है, जैसा कि हम देख सकते हैं। प्रमुख प्राप्तियां, मेजर रेसिपिएंट की अगर हम बात करें तो तेईस चौबीस के लिए कुल राजस्व प्राप्तियां दो लाख दो लाख बारह हजार तीन सौ सत्ताईस करोड़ रुपए होने का अनुमान है, जो बाईस तेईस के संशोधित अनुमान के छह प्रतिशत से अधिक है। अगर उसके आगे हम देखें तो इसमें छप्पन हजार दो सौ बारह करोड़ रुपए यानी कि छब्बीस प्रतिशत राज्य द्वारा अपने संसाधनों से जुटाए जाएंगे और एक लाख छप्पन हजार एक सौ पंद्रह करोड़ रुपए होने का अनुमान है, जो बाईस तेईस के संशोधित अनुमान से बीस प्रतिशत अधिक है। हाँ, estimated to be one lakh two thousand seven thirty three crore, an increase of eight percent over the revised estimate for twenty-two and twenty-three. Next की बात करें तो रेसिप्ट्स, रेसिप्ट्स की बात करें तो तेईस चौबीस के लिए केंद्र में अनुदान के रूप में प्राप्तियां तिरपन हजार तीन सौ अठहत्तर करोड़ रुपए होने का अनुमान है, जो पिछले वर्ष की तुलना में आठ प्रतिशत कम है। आप देख सकते हो कि raise fifty three thousand three seventy eight crore which is eight percent less than the previous year. आइए नेक्स्ट पॉइंट की बात करें।
Major sector wise allocation raise in crore, अगर सेक्टर की बात करें तो एग्रीकल्चर और अलाइड एक्टिविटीज में 21-22 में अगर बात करें तो 21-22 की अगर बात की जाए तो 21-22 में आप देख सकते हो कि 7,606 करोड़ और 21-22 में वास्तविक की बात करें, बीई की बात करेंगे तो इतना, और वास्तविक एक्चुअल की बात करेंगे तो 3,428, जो कि बीई से वास्तविक में कितना परिवर्तन है तो माइनस फिफ्टी फाइव परसेंट। और अगर बात करेंगे वाटर सप्लाई एंड सैनिटेशन की तो आ, अगर इसके बी की बात करेंगे तो 4,990 और अगर एक्चुअल की बात करेंगे तो 2,918, जो कि माइनस फोर्टी टू परसेंट है। पुलिस 11,558 करोड़, जो कि एक्चुअल में वास्तविक में 8,875 है, यानी कि माइनस ट्वेंटी थ्री परसेंट है। हाउसिंग की बात करेंगे तो 9,075 करोड़ और अगर एक्चुअल की बात करेंगे तो 7,112, यानी कि माइनस ट्वेंटी टू परसेंट। यानी कि आप इससे क्या समझ रहे हो कि इसका परिवर्तन है, ये इतना कम है उससे। रूरल डेवलपमेंट में 24,156 रियल की बात करेंगे तो 19,095 करोड़, यानी कि minus twenty one percent. Urban development में 6,853 और अगर एक्चुअल की बात करेंगे तो 5,587, यानी कि minus eighteen percent. Health and family welfare की बात करेंगे तो 13,012 करोड़ और एक्चुअल की बात करेंगे तो 11,510, यानी कि minus twelve percent. Education, sports, arts, culture की बात करेंगे तो 39,467 और एक्चुअल की बात करेंगे 35,530, यानी कि माइनस टेन परसेंट। उसके बाद education, sports, art and culture की बात करेंगे तो 39,467 करोड़, एक्चुअल में 35,530 करोड़, यानी कि minus ten percent. Irrigation and flood control की बात करेंगे तो 5,047 करोड़, एक्चुअल में 4,712 करोड़, यानी कि माइनस सेवन परसेंट। ट्रांसपोर्ट की बात करेंगे तो 8,411 करोड़ और एक्चुअल में 8,963 करोड़, यानी कि 7% यहाँ पे वृद्धि देखने को मिली है। और अगर रोड और ब्रिजेस की देखेंगे तो 7,800 में 7,547 एक्चुअल है, यानी कि minus three percent. Social welfare and nutrition की बात करेंगे तो 12,610, लेकिन वास्तविक में 13,452, यानी कि 7% ज्यादा। Welfare of S C, S T, O B C and minorities में 3,702 करोड़, जिसमें कि एक्चुअल में चार हजार दो सौ चौरानवे यानी कि 16% की वृद्धि है इसमें। और एनर्जी की बात करेंगे तो 8,473 एक्चुअल में 10,426 यानी कि 23 प्रतिशत की वृद्धि है। यानी कहीं कम है तो कहीं ज़्यादा भी है। अगर ज़्यादा के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो हम welfare and welfare of S C S T O B C and minorities में आपको देखने को मिल रही है, एनर्जी में भी आपको देखने को मिल रही है और आपके ट्रांसपोर्ट में भी देखने को मिल रहा है। तो ये तीन में आपको एक्चुअल से भी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। जो आपका एस्टिमेट है, एस्टिमेट से ज़्यादा वास्तविक रूप में व्यय की गई है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं, बिहार इकोनॉमी सर्वे 2022 एंड 23। अगर इसकी बात करें, आर्थिक सर्वेक्षण अगर हम देखें तो बिहार की अर्थव्यवस्था एक अवलोकन, chapter one economy of Bihar an overview. According to Bihar Economic Survey 22 and 23, gross state domestic product at constant price grew by 10.098% as compared to minus 3.2% in 2022 20 and 22. और इसके आगे अगर हम देखें तो कितना ग्रोथ रेट रहा है, तो 21-22 में 8.6% था। अगर उसके नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो इसका जो क्विक एस्टिमेट है state gross state domestic product 21-22 में वो छह लाख पचहत्तर हजार चार सौ अड़तालीस करोड़ जो at current prices and raise four thousand four lakhs twenty eight thousand and sixty five crore eight eleven and twelve constant prices. अगर हम इसकी बात करें तो 21-22 में राज्य का सकल राज्य घरेलू उत्पाद वर्तमान मूल्य पर छह लाख पचहत्तर हजार चार सौ अड़तालीस करोड़ रुपए और ग्यारह बारह के स्थिर मूल्य पर चार लाख अट्ठाईस हजार पैंसठ करोड़ रुपए था। वहीं 21-22 में राज्य का निवल राज्य घरेलू उत्पाद वर्तमान मूल्य पर छह लाख चौदह हजार चार सौ इकतीस करोड़ रुपए और ग्यारह बारह के स्थिर मूल्य पर तीन लाख बिरासी हजार दो सौ चौहत्तर करोड़ रुपए था। फलतः बिहार का प्रति व्यक्ति सकल राज्य घरेलू उत्पाद वर्तमान मूल्य पर चौवन हजार तीन सौ तिरासी रुपए और 2021-22 के स्थिर मूल्यों पर चौंतीस हजार चार सौ पैंसठ रुपए था, जहां की आप यहां देख सकते हो। आइए प्राइमरी सेक्टर की बात करते हैं। अगर हम प्राथमिक क्षेत्र की बात करते हैं तो इसके अंडर में तो टू सब सेक्टर हैं, एक आपका लाइव स्टॉक है और दूसरा आता है फिशरी एंड एक्वाकल्चर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि पशुधन और मत्स्य खेत एवं जल कृषि। इनकी वृद्धि दर को देखें तो 17, 18 और 21, 22 के बीच क्रमशः दशमलव पाँच प्रतिशत और छह दशमलव सात प्रतिशत रही है। आप देख सकते हो state domestic product whose growth rates have been 9.5% and 6.7% respectively between 20, uh, uh, 2017 and 18 and 2021 and 22। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी सवाल हो सकते हैं आपके। कुछ कुछ चीजें ऐसे हैं जो वीवीआई हैं, तो इस तरह के क्वेश्चंस वीवीआई होते हैं जहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाने के अनुमान बहुत ज्यादा होते हैं, तो इन सब पे ज्यादा फोकस करके जाइएगा। अगर सेकेंडरी सेक्टर की बात करेंगे तो इसमें इलेक्ट्रिसिटी आता है, गैस आता है, वाटर सप्लाई आता है और अदर पब्लिक यूटिलिटी सर्विस आता है। अगर इसके रेट की बात करेंगे तो चौदह दशमलव पाँच परसेंट सत्रह और अठारह के, सत्रह अठारह और इक्कीस और बाईस के बीच था। अगर इसके टर्शियरी सेक्टर की बात करेंगे तो फास्टेस्ट ग्रोइंग, ग्रोइंग सेक्टर होते हैं इसमें, जिसमें कि सत्रह अठारह और इक्कीस बाईस के बीच जो है एयर ट्रांसपोर्ट पे, यानी कि आ, हवाई ट्रांसपोर्ट की बात करेंगे तो हवाई ट्रांसपोर्ट में, हवाई यातायात में दस दशमलव पाँच प्रतिशत। उसके बाद वेयर हाउसिंग की बात करेंगे तो इक्कीस दशमलव तीन प्रतिशत, फाइनेंशियल सर्विसेज की बात करेंगे तो बारह दशमलव छह प्रतिशत और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बात करेंगे तो नाइन पॉइंट थ्री परसेंट रहा है। उसके आगे देखते हैं share of various, various sectors in the gross state domestic product in the financial year 21 and 22, जिसमें प्राइमरी सेक्टर का जो शेयर रहा है, हिस्सा रहा है, वो इक्कीस दशमलव दो प्रतिशत का रहा है। सेकेंडरी सेक्टर का जो हिस्सा, हिस्सेदारी रही है वो अठारह दशमलव एक प्रतिशत की रही है। और टर्शियरी सेक्टर की बात करेंगे, यानी कि तृतीय क्षेत्र के हिस्से की बात करेंगे तो साठ दशमलव सात प्रतिशत की रही है, सिक्सटीन पॉइंट सेवन परसेंट। आइए थ्री मोस्ट प्रोस्पेरियस डिस्ट्रिक्ट जो रैंकिंग में है, ranking of 38 district in terms per capita gross state domestic product in the year 2021 में पटना आता है पहले स्थान पे, यानी कि एक लाख पंद्रह हजार दो सौ उनचालीस, बेगूसराय पैंतालीस हजार चार सौ संतानवे और मुंगेर बयालीस हजार सात सौ तिरानवे। और उस दूसरे में देखेंगे तो पोरेस्ट डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो शिवहर अठारह हजार छह सौ बिरानवे, अररिया उन्नीस हजार पाँच सौ सत्ताईस और सीता, सीतामढ़ी बीस हजार छह सौ इकतीस। यानी कि हाईएस्ट में आपके तीन जिले हैं, पटना, बेगूसराय और मुंगेर पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पे। अगर सबसे कम की बात करेंगे, लोएस्ट की बात करेंगे तो शिवहर, अररिया और सीतामढ़ी पहले, दूसरे और तीसरे स्थान के साथ है। नेक्स्ट, स्टेट फाइनेंस यानी कि राजकीय वित्त व्यवस्था, इसकी बात करेंगे तो आप देख सकते हैं कि the total expenditure of state government 21-22 के अनुसार कितना था, तो 1.93 लाख करोड़। अगर उसके बाद की बात करेंगे तो 0.34 लाख करोड़ रुपए, यानी कि 17.6% पूंजीगत व्यय रहा है। आप देख सकते हो 17.6% वाज कैपिटल एक्सपेंडिचर।
आइए, स्टेट गवर्नमेंट ने कलेक्टेड किया है, कलेक्ट किया है revenue of 38,839 crore. कौन कौन से फ्रॉम इट्स सोर्सेस इक्कीस बाईस, out of which the revenue collected from taxes, tax से जो कलेक्ट किया गया है वो 34,855 करोड़ यानी कि 89.7% और नॉन टैक्स रेवेन्यू से 3,984 करोड़ यानी कि 10.31%। अगर 21-22 के अनुसार हम देखें तो 21-22 के अनुसार केंद्र सरकार से राज्य सरकार को होने वाला सकल वित्तीय अंतरण जो था वो कितना था? 1,29,486 करोड़, इसमें इक्यानवे हजार तीन सौ तिरपन करोड़ केंद्रीय करों के राज्य के हिस्से के रूप में प्राप्त हुए हैं, जैसे कि 91.353 crore was received as the state share in central taxes. Next, इसके चैप्टर 3 में हम देखते हैं agriculture and allied sector. Agriculture यानी कि कृषि और सहवर्ती क्षेत्र की बात करें तो लास्ट 5 ईयर यानी कि 17-18 से लेके 20-21 में देखेंगे तो ग्रोथ रेट जो एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर का कितना था, 5% था। ओवरऑल सेक्टर यानी कि ओवरऑल सेक्टर का 20% of the gross state value added यानी कि जीएसवीए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जीएसवीए यानी कि gross state value added in 20 and 21, ठीक है। यानी कि अगर हम बात करें तो जीएसवीए में इस क्षेत्र का 20% हिस्सा था। अगर वर्ष 21-22 में सकल राज्यगत मूल्यवर्धन में कृषि के उपक्षेत्रों का योगदान की बात करें तो क्रॉप एरिया यानी कि फसल क्षेत्र में 11.1% का रहा है। लाइव स्टॉक की बात करेंगे तो 6.68% का रहा है। उसके बाद फिशरीज एंड एक्वाकल्चर की बात करेंगे तो 1.8% का रहा है। आइए नेक्स्ट, 20-21 में the net sown area in Bihar was 50.5% while the cropping intensity was 1.44. अगर बात करें तो 20-21 में बिहार में शुद्ध बुआई का क्षेत्र 50.5% था, जबकि फसल सघनता कितनी थी, तो फसल की जो सघनता थी वो 1.144 थी। अब अगर बीस बाई, इक्कीस और बाईस में राज्य के कुल एक सौ इक्यासी दशमलव जीरो लाख टन अनाज का उत्पादन हुआ है। ये बहुत अच्छी बात है कि 21 और 22 में टोटल ऑफ 181.0 lakh ton of food grain were produced in the state. अगर इसके नेक्स्ट पॉइंट में देखेंगे जेनेटिक आइडेंटिफिकेशन, अगर हम इसके डीएनए फिंगर प्रिंट और के जरिए मक्का और धान के संकर बीजों के जेनेटिक पहचान के लिए कृषि विभाग द्वारा राज्य योजना के तहत कुल 142.27 लाख करोड़ रुपए के व्यय की एक नई योजना शुरू की गई है। अगर इसके जैविक कॉरिडोर योजना की बात करेंगे, यानी कि जैविक कॉरिडोर योजना यानी कि Organic corridor plan 22 to 25 के तहत और भी बीस हज़ार एकड़ ज़मीन को जैविक खेती के अंतर्गत लाया गया है, जैसे कि आप देख सकते हो another twenty thousand areas have been brought under organic farming under the organic corridor plan 22 to 25 next अगर हम इसके इंटरप्राइजेस सेक्टर की बात करें, यानी कि उद्यम क्षेत्र की बात करें तो 18-19 से लेकर 19-20 के बीच बिहार में कारखानों की संख्या सिर्फ़ 0.3 परसेंट बढ़ी है, यानी कि इंडस्ट्रियलाइजेशन में हम बहुत पीछे हैं। जहाँ तक देखा जाए तो आप ये आंकड़ा देख सकते हो कि इंडस्ट्रियलाइजेशन में हम काफ़ी पीछे हैं और इतने वर्षों में, यानी कि लगभग दो वर्षों में सिर्फ़ 0.3 प्रतिशत की वृद्धि देखने को मिली है, लेकिन कार्यशील पूंजी जो है वो इक्यावन प्रतिशत बढ़ चुकी है, जैसा कि आप देख सकते हो। Working capital increased by 51 percent. अगर 2019-20 में बिहार के शुद्ध मूल्यवर्धन में 18-19 से 1.2 प्रतिशत वृद्धि दर्ज हुई थी, जबकि संपूर्ण भारत के स्तर पर इसमें 4.8 प्रतिशत कमी आई थी। जैसा कि आप देख सकते हो while it decreased by 4.8 percent and all India level. Next point की बात करें, अब हम बात करते हैं शुगर प्रोडक्शन, चीनी उत्पादन। पैंतालीस दशमलव छह लाख क्विंटल था और चीनी प्राप्ति की दर जो थी वो नौ दशमलव छह प्रतिशत थी। राज्य में इथेनॉल उत्पादन की क्षमता 21-22 के अनुसार में चार सौ सत्तर हज़ार लीटर प्रतिदिन थी, जो 20-21 में तीन सौ सत्तर हज़ार लीटर प्रतिदिन थी। विद्युत उत्पादन के मामले में 21-22 में आठ चीनी मिलों ने संयुक्त रूप से अट्ठासी दशमलव पाँच मेगावाट बिजली का उत्पादन किया है, जो कि आप देख सकते हैं in term of power generation eight sugar mill jointly produced 88.5 megawatt of electricity in 21 and 22. Next, Bihar Industrial Investment Promotion Policy 2022. State government received proposal for a total investment of 16.86 thousand crore in last six years. जैसा कि आप देख सकते हो कि बिहार औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन नीति 2022 के तहत राज्य सरकार को गत छह वर्षों के लिए साठ दशमलव आठ छह हज़ार करोड़ रुपए निवेश के लिए प्रस्ताव मिले हैं। अभी बिहार में तीन सौ अंठानवे इकाइयाँ काम कर रही है और इन कार्यशील इकाइयों में तीन दशमलव तीन नौ हज़ार करोड़ रुपए निवेशित हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। आइए आगे देखते हैं। लेबर, एम्प्लॉयमेंट एंड स्किल, यानी कि श्रम, रोज़गार तथा कौशल। अगर इसकी बात करें तो मेल वर्कर का जो पॉपुलेशन रेशियो है वो रूरल बिहार में, यानी कि आपके ग्रामीण बिहार में और अड़सठ दशमलव आठ परसेंट अड़सठ दशमलव आठ प्रतिशत था, जबकि संपूर्ण भारत के स्तर पर यह सतहत्तर दशमलव नौ प्रतिशत रहा है आपके पूरे भारतीय स्तर पर, इंडियन लेवल पर। वहीं शहरी बिहार के मामले में पुरुष श्रमिक जनसंख्या अनुपात संपूर्ण भारत के पचहत्तर दशमलव छह प्रतिशत की तुलना में कितना रहा है? तो चौसठ दशमलव छह परसेंट ही रहा है इसकी तुलना में। अगर कंपेयर किया जाए तो urban Bihar was 64.6 percent as compare to 75.6 percent for all India. आइए नेक्स्ट देखते हैं। अगर एवरेज डेली अर्निंग की बात करें तो मेल वर्कर को बिहार में तीन सौ अड़तीस रुपए मिलते हैं, जबकि फीमेल वर्कर को दो सौ चौवालीस रुपए मिलते हैं दिहाड़ी मजदूरी के रूप में, जो कि जेंडर गैप का 28 परसेंट है, यानी कि at the all India level the gap even higher at 36 percent. अगर पूरे भारत की तुलना की बात करें तो यह अंतराल और भी अधिक है, 36 प्रतिशत अधिक है। नेक्स्ट की बात करें तो increase the representation of women. अगर वुमेन के हम रिप्रेजेंटेशन की बात करें तो स्टेट गवर्नमेंट ने क्या करा है, हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन 35 परसेंट का दिया है, यानी कि एक क्षैतिज रिजर्वेशन मिला है महिलाओं को, क्षैतिज आरक्षण दिया गया है 35 प्रतिशत का। प्रतिनिधित्व बढ़ाने के लिए राज्य सरकार की ये मुहिम चली है कि हर नौकरी के लिए, इवन बीपीएससी के लिए भी महिलाओं को 35 प्रतिशत का आरक्षण दिया गया है। तो इसमें लड़कियां जितना ज़्यादा फायदा उठाकर ये जॉब हासिल कर सकती हैं तो वो उनके लिए सबसे बढ़िया, सबसे अच्छा साबित होगा। तो बस मेहनत करते जाइए, कुछ भी दूर नहीं है। अगर नेक्स्ट की बात करें तो इस सकारात्मक कार्रवाई के कारण बिहार पुलिस में अट्ठाईस हजार नौ सौ चौरानवे महिलाएं नियोजित हैं, जो राज्य के कुल पुलिस बल का लगभग चौबीस दशमलव तीन प्रतिशत है। चलो कहीं ना कहीं तो वुमेन एम्पावरमेंट काम आई। अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो कि आ, बिहार पुलिस में जो महिलाएं हैं वो चौबीस दशमलव तीन प्रतिशत हैं पूरे स्टेट पुलिस के। चैप्टर सिक्स फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, भौतिक अधिसंरचना की बात करें तो इक्कीस बाईस में वायु परिवहन में यानी कि gross state value addition increased by 54.4% in air transport, 33.33% in transport like services and 31.8% in road transport, which is highest increase so far, यानी कि अब तक की सर्वाधिक वृद्धि है। वायु परिवहन में चौवन दशमलव चार प्रतिशत के साथ तैंतीस पॉइंट पाँच परसेंट सदृश सेवाएं और पथ परिवहन में इकतीस दशमलव आठ प्रतिशत मूल्यवर्धन बढ़ा है।
2019 में बिहार के कुल पथ घनत्व का कितना था? तीन हज़ार एक सौ छियासठ दशमलव नौ किलोमीटर प्रति एक हज़ार किलोमीटर, वर्ग किलोमीटर भौगोलिक क्षेत्रफल था, जो देश में केरल और पश्चिम बंगाल के बाद सर्वाधिक था। बीस इक्कीस में वाहनों के निर्वहन के मामले में देश में उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र के बाद बिहार का ही स्थान है। विभाग ने विद्युत वाहनों और सीएनजी से चलने वाले वाहनों को बढ़ावा देने के लिए अनेक कदम उठाए हैं। तो ये काम बिहार सरकार की तरफ़ से एक अच्छी की जा रही है। जैसे कि आप सभी देखते होंगे कि बिहार में पिछले दस वर्षों के बाद अगर आप एक डिकेडल, एक दशकीय वृद्धि देखते हो रोड परिवहन का तो उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ट्रैफ़िक को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे फ्लाईओवर्स, बहुत सारे रोड और फोर लेन, सिक्स लेन बनाए जा रहे हैं, ताकि आप किसी भी तरह के ट्रैफ़िक कंट्रोल को कर सके। और बिहार में ये चीज़, ये डेवलपमेंट हम सभी को देखने को मिल रहा है, खास करके पटना में। पटना में हर जगह आपको फ्लाईओवर और अब तो सबसे अच्छी सेवा शुरू होने जा रही है मेट्रो सेवा, और अगले साल के अंत तक इस सेवा को पूरी करने की उम्मीद है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो बिहार इस क्षेत्र में भौतिक संरचना में धीरे धीरे डेवलपमेंट करता चला जा रहा है। चलिए ई गवर्नेंस की बात करते हैं। Every household in Bihar has two or more active mobile connection in almost every household. अगर हम ई गवर्नेंस की बात करें तो हर परिवार की इंटरनेट तक पहुँच हो चुकी है और हर परिवार में औसतन दो या अधिक चालू मोबाइल कनेक्शन है। यानी कि हर परिवार में आपको, आप अगर देखोगे तो मैं आपको ये बता दूँ कि 15-16 साल के बाद हर एक बच्चों के, बच्चों से लेकर बड़े व्यक्ति और वृद्ध तक भी मोबाइल का कनेक्शन हो चुका है। वहीं 98.7 प्रतिशत ग्राम पंचायत भारत नेट के तहत आच्छादित है। आप देख सकते हो where where as 98.7 percent gram panchayat and covered under Bharat Net. Next, सामान्य सेवा निबंधन पोर्टल में एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जहां परिवार के विभिन्न सदस्य राज्य सरकार की योजनाओं के तहत निबंधित हो सकते हैं। मुख्यमंत्री डिजिटल स्वास्थ्य योजना के क्रियान्वयन पायलट आधार पर मुजफ्फरपुर में किया गया है और सफल क्रियान्वयन के बाद उसे शेष सैंतीस जिलों में क्रियान्वयन किया जाएगा। बिहार में हर पुलिस थाने में भू समाधान ऐप का उपयोग भूमि विवाद से जुड़े मामलों को ट्रैक करने के लिए किया जा रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो, मुख्यमंत्री डिजिटल स्वास्थ्य योजना।
was implemented on pilot basis in Muzaffarpur. ये सवाल भी आपके हो सकते हैं कि मुख्यमंत्री डिजिटल स्वास्थ्य योजना का क्रियान्वयन जो है वो किस ज़िले में किया गया है? तो आप मुजफ्फरपुर में टिक आउट कर सकते हो। और शेष क्रियान्वयन जो हमारे शेष अड़तीस ज़िले हैं, उसमें यह क्रियान्वयन किया जाएगा। उसके बाद भू समाधान ऐप की बात करेंगे तो भू समाधान ऐप का उपयोग भूमि विवाद से जुड़े मामले को ट्रैक करने के लिए किया जा रहा है। ये भी इंपॉर्टेंट है। हमारे बिहार में भू समाधान ऐप भी चल रहा है तो ये किस लिए चल रहा है कि भूमि विवाद से जुड़े मामले को ट्रैक में लाने के लिए किया जा रहा है। Chapter eight, energy sector. Per capita consumption की बात करेंगे तो स्टेट जो है इंक्रीज इंक्रीज करा है कितने से? तो 280 किलोवाट 280 किलोवाट आवर जो है वो 2017 से 18 और तीन सौ उनतीस किलोवाट जो है वो 21-22 था which is an increase of 71 sorry 17.5 percent in four years यानी कि चार साल में 17.5 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। 17-18 में यह 280 किलोवाट आवर था और अब यह बढ़कर 329 किलोवाट आवर में बदल चुका है। The available power capacity in the state was 6422 megawatt यानी कि 6422 megawatt in 20 and 22 which was increased by 21.2% to 7785 megawatt in 2021 and 22 आप देख सकते हैं कि अगर हम बात करें राज्य में बिजली की उपलब्धता क्षमता की तो 20 से 21 में 6422 मेगावाट थी, जो 21-22 में 21.2 प्रतिशत बढ़कर अब 7785 मेगावाट हो चुकी है। अगर उसके आगे देखें तो बिजली की बढ़ी मांग की पूर्ति के लिए राज्य सरकार ने 24-25 में विभिन्न स्रोतों से चरणबद्ध ढंग से 5841 मेगावाट अतिरिक्त क्षमता के लिए योजना बनाई है। राज्य में बिजली की मांग पर 21-22 में 6576 मेगावाट थी, जो 22-23 में 7.3 प्रतिशत बढ़कर सात हज़ार चौवन मेगावाट हो गई है। चलिए 24 से 25 में एस्टिमेटेड डिमांड इलेक्ट्रिसिटी का कितना हो जाएगा? वो 8003 मेगावाट हो जाएगा, जिसमें कि 4232 crore unit of energy will be needed, यानी कि हमें इतने ज़्यादा यूनिट्स की ज़रूरत है 4232 करोड़ यूनिट्स की ज़रूरत है। अगर नेक्स्ट पॉइंट में देखेंगे तो total capacity of power generation in March 21 was, अगर मार्च 21 की बात करेंगे तो 6422 मेगावाट था, जो कि बढ़कर 21 परसेंट हो गया है 7775 मेगावाट के साथ मार्च 2022 में। अगर 21 और 22 मार्च के दो मार्च 2021 और मार्च 2022 के बीच में देखेंगे तो ग्रोथ रेट जो है कोल बेस्ड थर्मल पावर का वो कितना था? तो 9.1 परसेंट था, जो अब बढ़कर कितना हो गया है? तो आप देख सकते हो था and growth rate of renewable sources was अगर रेनेबल सोर्सेस की बात करेंगे तो वो 130.6 प्रतिशत था। आप देख सकते हो कि ताप विद्युत वृद्धि दर 9.1 प्रतिशत और नवीकरणीय स्रोतों की वृद्धि 130.6 प्रतिशत थी। नेक्स्ट की बात करेंगे रूरल डेवलपमेंट। सितंबर 2022 10.35 lakh self help group were formed under Jeevika. ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पे भी आप लोग ध्यान देंगे कि जीविका के तहत 10.35 लाख स्वास्थ्य सहायता समूह बने थे, जिनमें 2.45 लाख, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपका वीवीआई हो सकता है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ़ व्यू से जीविका के लिए। Out of which 2.45 lakh has loan linkage अगर हम बात करें ऋण संपर्क हो चुका था, अभी उनका कुल बकाया जो है, अभी भी है, कुल बकाया ऋण जो है पाँच हज़ार पाँच सौ चौहत्तर करोड़ का है, यानी five thousand and five hundred seventy four crore. Next हम देखते हैं तो मनरेगा के तहत रोज़गार उपलब्ध कराए गए परिवारों की संख्या सत्रह अठारह के बाईस दशमलव पाँच लाख से बढ़कर इक्कीस बाईस में अड़तालीस दशमलव ज़ीरो लाख हो गई है। रोज़गार सृजन भी काफ़ी बढ़ा है और आठ सौ सत्रह दशमलव दो लाख व्यक्ति दिवस से इक्कीस बाईस में एक हज़ार आठ सौ ग्यारह दशमलव आठ लाख व्यक्ति दिवस तक पहुँच चुका है। जन वितरण प्रणाली के तहत की बात करेंगे तो 2021 में कुल पाँच हज़ार चार सौ चौहत्तर दशमलव नौ हज़ार टन खाद्यान्नों का आवंटन हुआ, जिसमें दो हज़ार दो सौ आठ पॉइंट दो टन गेहूँ और तीन हज़ार दो सौ छियासठ टन चावल था जन वितरण प्रणाली के तहत। ये भी इंपॉर्टेंट है आपका। बस डाटा को रिवाइज करते जाइए, अब सिर्फ़ और सिर्फ़ रिवाइज करते जाइए, क्योंकि क्वेश्चन अगर वन लाइनर होंगे तो वो डाटा बेस्ड होंगे, और अगर वो स्टेटमेंट में होंगे तो वो कॉन्सेप्चुअल बेस्ड होंगे बेस्ड होंगे। तो अपने कॉन्सेप्ट और फैक्ट दोनों को कोरिलेट करके आपको अपने एग्जामिनेशन में चलना है, जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ़ व्यू से हो, हो सकता है। यानी कि data based question one liner होंगे, लेकिन आपको प्रॉपर डाटा के साथ रखना है, तो रिवाइज करते जाइए, जितना ज़्यादा हो सकता है रिवाइज करते जाइए। नई चीज़ों को पढ़ना आ, मेरे ख्याल से नई चीज़ें आप देख सकते हो, यानी कि 20 सितंबर तक मैं आपको एक अच्छी स्ट्रैटेजी बता रही हूँ। कोई नई चीज़ें आपको पढ़नी है तो 20 सितंबर तक उसको पढ़ के आप कंप्लीट कर दें, क्योंकि 21 से लेकर नई चीज़ों को पढ़ना छोड़ दें, वो उससे क्या होगा कि आप कुछ नई चीज़ें पढ़ते हो और आपको लगता है कि मैंने तो ये पढ़ा ही नहीं, तो ये आपको नकारात्मक की तरफ़ ले जा सकता है, आपके अंदर नेगेटिव वाइब को ला सकता है। तो जो भी है अभी उसको कंप्लीट करें अच्छे से और बाद में सिर्फ़ रिवीजन करें और पीवाईक्यू को अभी से बनाते चलें, जिससे क्या होगा कि और एमसीक्यू बनाते चले, क्वेश्चन बैंक सॉल्व करते चले।
मॉक टेस्ट देते रहें। जैसा कि मैं फिर से दोबारा रिपीट कर देती हूँ, the officers classes six to nine के लिए फ्री टेस्ट सीरीज चला रही है। आप हमारे साथ जुड़िए और फ्री टेस्ट सीरीज दीजिए। हमारे पास बहुत अच्छे तरीके से ऑफिसर्स की टीम के द्वारा, एक बेस्ट फैकल्टी की टीम के द्वारा वो क्वेश्चन के टेस्ट सीरीज तैयार किए गए हैं, जो सिर्फ और सिर्फ आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए तैयार किए गए हैं। तो अभी जितनी जल्दी हो सके द ऑफिसर्स क्लासेस के साथ जोड़िए, फ्री मॉक टेस्ट सीरीज के साथ हम आपके साथ हैं। आइए नेक्स्ट की बात करें, नगर विकास, अर्बन डेवलपमेंट 2021 के सेंसस के अकॉर्डिंग अगर हम टोटल अर्बन पॉपुलेशन बिहार में देखेंगे तो 1.18 करोड़ था और स्टेट गवर्नमेंट ने डिसाइड करा था कि कुछ रूरल एरिया को अर्बन एरिया में कन्वर्ट किया जाएगा और छह न्यू म्युनिसिपल काउंसिल और 111 न्यू नगर पंचायत जो है वो एस्टिमेटेड होंगे, एस्टिमेटेड। uh, उसके बाद due to above decision to due the natural increase of population in urban area, the estimated urban population in Bihar 2022 will be 2.02 crore will be क्या हो ही चुका है। कॉन्ग्रेचुलेशंस, चाइना से हम आगे बढ़ चुके हैं। और बिहार की बात करेंगे तो पॉपुलेशन डेंसिटी में तो हमारा बिहार अव्वल दर्जे पे रहा है और रहेगा। तो उसके आगे देखा जाए स्कीम, अगर इसके स्कीम की बात करेंगे तो बिहार गंगा जल सप्लाई योजना has been started which about 1.212 lakh people will be benefit in Rajgir city. अगर हम बात करें तो बिहार गंगा जल आपूर्ति योजना नामक योजना शुरू हुई है, जिसमें राजगीर शहर में लगभग एक दशमलव एक दो लाख, नवादा शहर में लगभग एक दशमलव दो एक लाख और गया तथा बोधगया शहर में लगभग छह दशमलव तीन दो लाख लोगों को लाभ होगा। इस योजना के तहत मोकामा के हाथीदह में जल ग्रहण कूप सह पंपघर बनाकर गंगा नदी के अधिशेष जल की पाइप के जरिए आपूर्ति की जाएगी। तो ये एक अच्छा कार्य है जो कि बिहार सरकार के द्वारा किया जा रहा है, गंगा जल आपूर्ति, और ये जितनी जल्दी हो सके वो उतना ही बेहतर है। वैसे कार्यशील प्रगति पे काम चल रहा है, अब इसको काम करने की आपूर्ति की जाएगी। अब नेक्स्ट की बात करेंगे, अध्ययन ग्यारह, बैंकिंग और सहवर्ती क्षेत्र। बैंकिंग और सहवर्ती क्षेत्र की बात करेंगे चैप्टर 11 में, तो 31 मार्च 2022 जो है वो 7,713 बैंक ब्रांच थे स्टेट में, जो 1% more than seven seven thousand six hundred seventy six bank branches on March thirty first two thousand twenty one, यानी कि एक साल में बैंकों की वृद्धि हुई है। Which commercial bank with the largest network in the state had 5083 branches, followed by rural bank with एक सौ दस ब्रांच, यानी कि हमारे ग्रामीण बैंकों की बात करेंगे तो 2110 बैंक हैं। और उसके बाद अगर हम कॉमर्शियल बैंक की बात करेंगे स्टेट में तो पाँच हज़ार तिरासी ब्रांचेस हैं। अगर हम उसके आगे की बात करेंगे, बिहार में अनुसूचित व्यवसायी बैंक द्वारा जमा ली गई रकम में बीस इक्कीस में बीस इक्कीस के तीन सौ संतानवे दशमलव पाँच हज़ार करोड़ रुपए से ग्यारह दशमलव दो प्रतिशत बढ़कर इक्कीस बाईस में चार हजार चार सौ बयालीस दशमलव दो हजार करोड़ रुपए हो गई थी। दूसरी ओर उनके द्वारा उपलब्ध कराई गई ऋण राशि उन्नीस दशमलव तीन प्रतिशत बढ़ी और 2020-21 के एक सौ चौसठ हजार करोड़ रुपए से 21-22 में एक सौ पंचानवे दशमलव छह हजार करोड़ हो गई। अगर ऋण जमा अनुपात 20-21 के इकतालीस दशमलव दो प्रतिशत से बढ़कर 21-22 में बयालीस दशमलव दो प्रतिशत हो गई। इस सुधार के बावजूद जो है बिहार ऋण जमा अनुपात बहत्तर दशमलव एक प्रतिशत के राष्ट्रीय औसत से काफी कम है। यानी कि बिहार ऋण जमा अनुपात की अगर बात करेंगे तो वो कितना कम है, तो बहत्तर दशमलव एक प्रतिशत के राष्ट्रीय औसत से काफी कम है। अगर हम इसके क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो की बात करें तो निजी बैंक क्षेत्र का ऋण जमा अनुपात सतासी दशमलव दो प्रतिशत था, जो सार्वजनिक क्षेत्रों के बैंक के इकतालीस दशमलव नौ प्रतिशत ऋण जमा अनुपात से काफी अधिक है। अगर भारतीय स्टेट बैंक के ऋण जमा अनुपात छत्तीस दशमलव तीन प्रतिशत था, जो राष्ट्रीय औसत से बहुत कम है। अगर हम इसकी बात करें तो बिहार के सभी बैंकों के अनाच्छादित परिसंपत्ति यानी कि एनपीए मार्च 21 में ग्यारह दशमलव आठ प्रतिशत थी, जो 22 में घटकर ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत रह गई है। अगर व्यावसायिक बैंकों की बात करें, कॉमर्शियल बैंकों की बात करें तो 21 में दस दशमलव दो प्रतिशत से घटकर आठ दशमलव आठ प्रतिशत रह गई है। सहकारी बैंकों की बात करें तो तीन दशमलव नौ प्रतिशत से घटकर दो दशमलव आठ प्रतिशत रह गई है। ह्यूमन डेवलपमेंट की बात करेंगे तो life expectancy birth for Bihar increase from 65.8 years in छः दो हज़ार छह से लेके 10 to 90 69.5 years in 16 to 20, यानी कि बिहार में जन्मकालीन जीवन प्रत्याशा की जो संभाव्यता है वो 6 से 10 के सिक्सटी फाइव पॉइंट एट वर्ष से बढ़कर कितनी हो गई है? अगर 6 से 10 की बात करेंगे तो ये 65.8 थी, अब ये 16 से 20 की बात करेंगे तो 69.5 वर्ष हो गई है, यानी कि ये जीवन प्रत्याशा जो है बढ़ गई है, जो 10 वर्षों की अवधि में 3.7 वर्षों की वृद्धि देखने को मिली है। संपूर्ण भारत के लिए जन्मकालीन जीवन संभाव्यता की बात करेंगे तो 6 10 और छः सोलह से लेके बीस के बीच ये तीन दशमलव नौ वर्ष की वृद्धि हुई है। ये अच्छी बात है, जीवन प्रत्याशा बढ़ी है। जीवन प्रत्याशा बढ़ी है तो लोगों में आगे बढ़ने की भी होड़ बढ़ी है। अगर हम यहाँ भी देखें तो life life expectancy at birth for India's as whole increased by 3.9 years between 6 to 10 and 16 to 20 यानी कि छः 2006 और 10 से और 2016 से 2020 की बात करें तो ये तीन दशमलव नौ वर्ष की वृद्धि हुई है जीवन प्रत्याशा के तहत। आइए आगे देखते हैं। अगर हम नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की बात करें तो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज जो है इंक्रीज्ड 22 परसेंट इन 2005 से 6 से लेकर छिहत्तर दशमलव दो प्रतिशत उन्नीस और 20 के बीच increase of 54.2 percent point percentage points. अगर लेटेस्ट बुलेटिन की बात करें तो sample registration system at maternal mortality rate जो है डिक्रीज्ड हुआ है 47 point from 165 percent lakh live birth in 15 to 17 118 per lakh live birth in 18 to 20। अगर हम बात करें मातृ मृत्यु दर की तो 2015 से 17 के एक सौ पैंसठ प्रति लाख जीवित प्रसव से सैतालीस अंक घटकर 18-20 में 118 प्रति लाख जीवित प्रसव ही रह गई है। 1.15 लाख ग्रामीण वार्डों में से 1.13 लाख अभी भी नल से चलने वाले पानी को घरेलू कनेक्शन मौजूद हैं, जिनमें लगभग 1.66 करोड़ परिवार लाभान्वित हो रहे हैं। इससे पेयजल योजना में अगस्त 22 तक कुल व्यय अट्ठाईस हजार नौ सौ अंठानवे दशमलव सात चार करोड़ रुपए था। अगर सत्रह अठारह में पीएम पोषण के आच्छादन तिरसठ दशमलव एक प्रतिशत था, पाँच वर्ष बाद यह थोड़ा बढ़कर इक्कीस बाईस में चौसठ दशमलव चार प्रतिशत हो गया। उच्च प्राथमिक स्तर पर पीएम घोषणा के अनाच्छादन सत्रह अठारह में संतावन दशमलव सात प्रतिशत था, जो दस दशमलव सात प्रतिशत अंक बढ़कर इक्कीस बाईस में अड़सठ दशमलव चार प्रतिशत हो गया है। चाइल्ड डेवलपमेंट, अगर हम अपने बाल विकास की बात करें तो बच्चों की जनसंख्या चार दशमलव नौ आठ करोड़ होने से बिहार में अड़तालीस दशमलव आबादी जीरो से अठारह वर्ष की है। अगर हम जीरो से अठारह वर्ष की आबादी की बात करेंगे तो अड़तालीस परसेंट पूरे बिहार के पॉपुलेशन का अड़तालीस प्रतिशत जीरो से अठारह वर्ष के बीच का है।
और अगर 4.98 करोड़ बच्चों में से 4.47 करोड़ यानी कि 89.9 परसेंट ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं और 0.50 करोड़ यानी कि 10.1 परसेंट शहरी क्षेत्रों में। लैंगिक विवरण के अनुसार उनमें से 2.35 करोड़ लड़कियाँ हैं और 2.62 करोड़ लड़के हैं। बिहार में 10 से लेकर 19 वर्ष उम्र वाली किशोर व्यय आबादी 1.3 गुना बढ़कर 2001 के 1.3 करोड़ से 2011 में दो दो दशमलव तीन चार करोड़ हो गई है। कुल आबादी में किशोरियों का हिस्सा थोड़ा बढ़कर 2001 के बाईस दशम बाईस प्रतिशत से 2011 में बाईस दशमलव पाँच प्रतिशत हो गया है। राज्य सरकार ने तेरह चौदह में बाल बजट तैयार करना शुरू किया। बच्चों पर वास्तविक व्यय पचासी दशमलव सात प्रतिशत बढ़कर सोलह सत्रह के सोलह हजार छह सौ अड़तीस दशमलव पाँच करोड़ रुपए से बीस इक्कीस में तीस हजार नौ सौ तीन दशमलव पाँच करोड़ रुपए हो गया है। बच्चों के प्रति व्यक्ति व्यय भी बिरासी दशमलव आठ प्रतिशत बढ़कर सोलह सत्रह के तीन हजार दो सौ पचहत्तर रुपए से 2020-21 में पाँच हजार नौ सौ छियासी रुपए हो गया है। समग्र शिक्षा अभियान के तहत अगर बात करें, समग्र शिक्षा अभियान की बात करें तो समग्र शिक्षा अभियान के तहत 20-21 में 6 से 13 वर्ष की आयु के समूह के कुल 1.12 लाख विद्यालय के बाहर के बच्चों को मुख्य धारा में लाया गया है, जो 21-22 के लिए यह आंकड़ा ऐसे 2.9 लाख बच्चों का था। Next, environment, climate change and disaster management, पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन और आपदा प्रबंधन। अगर 2021 में Bihar received total 1414 mm of rainfall, 21 में बिहार ने टोटल 1414 mm जो है वो वर्षा ग्रहण किया था, जो 31 प्रतिशत ज़्यादा था लॉन्ग टर्म एवरेज से। 2021 में अगर मिनिमम टेम्परेचर की बात करें तो स्टेट का स्टेट 30 डिग्री सेल्सियस और एवरेज मैक्सिमम टेम्परेचर की बात करेंगे तो वो बयालीस दशमलव पाँच प्रतिशत था। अगर production, import, storage, distribution, sale और use of single use plastic prohibited in state since July एक दो हज़ार बाईस, यानी कि प्लास्टिक का उपयोग प्रतिबंधित कर दिया जा चुका है, इस पे रोक लगा दी जा चुकी है, जो कि जुलाई एक दो हज़ार बाईस से ही हमारे बिहार में ये चलाई जा रही है योजना कि किसी भी तरह के आयात, भंडारण, वितरण, बिक्री के लिए प्लास्टिक का उपयोग निषेध होगा। 21-22 के जल जीवन हरियाली अभियान के मिशन में 5.0 करोड़ वृक्षारोपण अभियान के तहत कुल तीन तीन सौ अट्ठासी दशमलव नौ सात लाख पौधे लगाए गए हैं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं कि अगर हम बात करें mission 50 crore tree plantation campaign for Jal Jeevan Hariyali Abhiyan, तो इसमें तीन सौ अट्ठासी दशमलव नौ आठ लाख जो है पेड़ लगाए जा चुके हैं।
पश्चिम कोसी नहर योजना के तहत की बात करेंगे तो 803 करोड़ रुपए के व्यय से मधुबनी और दरभंगा ज़िले में नई सिंचाई प्रणाली के निर्माण और मौजूद नहरों एवं ढांचों के जीर्णोद्धार की काम प्रगति पर है। इस योजना के फलस्वरूप कुल दो लाख पैंसठ हज़ार दो सौ पैंसठ हेक्टेयर सिंचाई सुविधाएँ सृजित होगी। तो हमने अभी तक तीन इंपॉर्टेंट चैप्टर को कवर अप कर लिया है। तीन इंपॉर्टेंट चैप्टर को कवर अप करने के बाद हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक होगा, यानी कि हम अपने next topic Bihar current affair के साथ मिलेंगे। बाकी जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे वो हमने अभी तक कवर अप कर लिए हैं। तो कल के क्लास में हम मिलते हैं आप सभी के साथ बिहार करंट अफेयर के साथ। सिर्फ़ दो से तीन दिन और हमारे साथ जुड़े रहिए। बिहार स्पेशल की सारी चीज़ें कवर अप करा दी जाएँगी। ये द ऑफिसर्स क्लासेस का वादा है आपसे। और रही बात मैं दोबारा से रिपीट कर देती हूँ कि जो भी मैंने अभी तक आप लोगों को पढ़ाया है, उससे रिगार्डिंग क्वेश्चंस ज़रूर सॉल्व करें। सिर्फ़ पढ़कर ना रहें, उसको अपने आप में अप्लाई भी करें। क्यों? क्योंकि मैं बार बार रिपीट करना इसलिए चाहती हूँ क्योंकि मैं आप में एक पॉजिटिव वाइब भरना चाहती हूँ कि एक पॉजिटिव वाइब बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एस्पिरेंट्स के लिए। तो हमेशा क्वेश्चंस को भी सॉल्व कीजिए, पढ़िए भी, रिवीजन भी कीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं दोबारा से कह देती हूँ, रिपीट कर देती हूँ, जब तक आपके एग्जाम नहीं हो जाते उसके पहले तक officers classes free test series provide करा रही है, तो हमारे साथ टेस्ट सीरीज़ के साथ जुड़े रहिए। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ़ जब हम बढ़ेंगे तो उसमें हम बिहार करंट अफेयर्स पे चर्चा करेंगे। तो इसके बाद हम कल के क्लास में मिलते हैं आप सभी से। तब तक के लिए बाय और all the best and do study hard.